अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, आज एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे ramadanspecial वीडियो में। तो आइए शुरू करते हैं आज मैंने इफ्तारी में क्या बनाया था और मैं हूँ सबिया। तो चलिए जल्दी से देखते हैं आज क्या-क्या इफ्तार में मैंने खास बनाया है।
तो आज मैं बनाऊंगी इफ्तार में Refreshing fruits sharbat और उसी के साथ ही मैं बनाऊंगी दो तरीके की 65 रेसिपी, एक soya65 और दूसरी aloo65। और साथ ही मैं बनाऊंगी fried rice एकदम अलग तरीके से, बहुत झटपट वाले। और उसके बाद मैं बनाऊंगी boilchanachaat। तो आज मैं चने को फ्राई नहीं करूंगी, बॉयल करूंगी। तो चलिए जल्दी से रेसिपीज़ डिटेल में शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ एक बड़ा कप चावल लिया है और इसको धो लेना है। तो मैं जल्दी से दिखाती हूँ कि मैं किस तरीके के चावलों को वॉश करती हूँ। तो सिंपल थोड़ा सा पानी ऐड करती हूँ, फिर दोनों गद्दियों की मदद से इसको हल्का हल्का छः से सात बार रब करती हूँ और उसके बाद पानी को साफ़ कर देती हूँ। जब तक पानी बिल्कुल ट्रांसपेरेंट ना हो जाए, यानी कि चावल दिखने लगे पानी से, मैं तब तक इसको वॉश करती हूँ। और उसके बाद इसको मैंने थोड़ा सा पानी डालकर रख दिया था फुलाने के लिए 20 से 25 मिनट के लिए। टाइम हो गया सवा चार, आज थोड़ा लेट है और भगोने में रख दिया गर्म पानी, क्योंकि आज लाइबा की ओरिएंटेशन क्लास थी ऑनलाइन, तो उसमें थोड़ा लेट हो गया। लेकिन इसके बीच में ही मैंने चावलों को धोकर फुला दिया था। और उसके बाद जो ये पानी आप देख रहे हैं, इसको कभी भी मैं नहीं फेंकती, इसमें थोड़ा सा पानी निकालेंगे क्योंकि ये एज अ टोनर बहुत अच्छा काम करता है स्किन के लिए। इसकी बर्फ़ में जमा लूँगी और रात में इसमें चेहरे में मसाज करिए, बहुत अच्छा इफेक्ट पड़ता है, बहुत अच्छा, ज़रूर ट्राई करिएगा। और पानी मैंने नमक ऐड कर दिया था और उसके बाद चावलों को ऐड कर दीजिए और इसको नॉर्मल पकने दीजिए। अब दूसरी गैस में एक पैन रख दीजिए, इसमें पानी ऐड करिए और फिर उसमें नमक ऐड कर दीजिए एक चम्मच। और उसके बाद मैं इसमें दो कटोरी सोयाबीन ऐड करी हूँ। तो पानी जब हल्का गर्म हो जाएगा तभी आपको इसमें सोयाबीन को ऐड करना है। और जैसे ही आप इसमें सोयाबीन को ऐड करेंगे तो जैसे ही एक बड़े एक तेज में जैसे ही खौल आएगी आपको वैसे ही इसको बंद कर देना है। तो आप इस सोयाबीन को वैसे फ्राई करके स्टोर कर सकते हैं और जब आपका मन करे आप इसकी सॉस को रेडी करिए और soya65 इंजॉय कर सकते हैं ब्रेकफास्ट या इवनिंग स्नैक्स में। और जैसे ही एक खौल आई है मैंने गैस को बंद कर दिया। अभी मैं इसको पलटूंगी नहीं, यानी कि इसको छानूंगी नहीं, अभी ऐसे ही गर्म पानी में रखा रहेगा। और उसके बाद मैं तीन आलूओं को छील लूँगी aloo65 के लिए। और जब तक आलू छीले उसके बाद मैं इसको पलट लूँगी और पलटने के बाद अच्छे से टैप के पानी से मैं धो रही हूँ 2 से 3 बार। और लास्ट में मैं धोऊंगी पीने वाले पानी से और साइड रख दूँगी। और फिर से मैंने सेम पैन में ही पानी को चढ़ा दिया और फिर से मैं एक छोटा चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ क्योंकि तीन ही आलू हैं। और उसके बाद आलू को हमें कट कर लेना है, 4 हिस्से में कट करके इसको ट्रायंगल शेप में कट करना है। छोटे बड़े कैसे भी शेप में आप कट कर सकते हैं। और फिर उसको भी हमें ऐड कर देना है। जैसे हल्का सा पानी गर्म होगा इसमें ऐड कर दीजिए आलूओं को। अब, अब चावल भी यहाँ पक गए हैं तो इसको क्या करेंगे हम, गैस को बंद कर देंगे। चेक कर लीजिएगा एक चावल को झंझिए में लेके पक गया है कि नहीं। और गैस बंद करने के बाद इसको मैं ऐसे ही छोड़ दूंगी, ढककर नहीं रखूंगी और अभी पानी भी नहीं इसका छानूंगी। अब हम सोयाबीन को गद्दियों की मदद से अच्छे से निचोड़ लेंगे। जैसे हम हमें हर बार हर हर तरीके की चीज़ों में सोयाबीन के पानी को निचोड़ते उस तरीके से निचोड़ लीजिए और एक बर्तन में इनको निकाल लीजिए। अब मैं चावलों को भी पसा लूँगी। इसके पानी को पसा दीजिए, प्लेट को लगा लीजिएगा ऊपर और फिर अच्छे से दोनों हाथ से पकड़ लीजिएगा ताकि आपको गर्म न लगे, ग्लव्स या कपड़े की मदद से। और पानी को पसा दीजिए जितना भी एक्स्ट्रा पानी है। अब सोयाबीन में ऐड कर दीजिए एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लावर। आप चाहें तो मैदा और चावल के आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हो। कॉर्नफ्लावर ना हो आपके पास तो दोनों को मिला के एक चम्मच कर लीजिएगा। और उसके बाद मैं आपको दिखा रही हूँ दो तरीके के अदरक लहसुन का पेस्ट, यानी कि एक घर का बना हुआ और एक मार्केट वाला। तो जब मैं कई बार ट्राई कर सक कर चुकी हूँ तो मार्केट वाले से थोड़ा ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है, लेकिन मैं अभी दोनों ऐड कर रही हूँ, एक चम्मच घर का बना हुआ, एक चम्मच मार्केट वाला। और उसके बाद मैं ऐड कर रही हूँ एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर भी अच्छा आता है, तीखा भी कम होता है। और उसके बाद आधा चम्मच नमक और इटालियन सीजनिंग। और आप चाहें तो इसमें
ब्लैक पेपर भी ऐड कर सकते हैं। मैं काली मिर्च का पाउडर इसलिए ऐड नहीं करी बच्चे छोटे हैं तो बहुत दिक्कत होती है, वो खाते नहीं है। और आधा नींबू का रस भी इसमें अच्छे से निचोड़ दीजिए और फिर अपने हाथों की मदद से बहुत अच्छे से इनको मिक्स कर लीजिए ताकि हर सोयाबीन में सारी चीज़ें मिक्स हो जाए। और जो कॉर्नफ्लावर है वो बर्तन के तले में बैठ जाता है, चिपक जाता है, तो उसको भी उसको निकाल निकाल के मैं पूरे में ऐड कर रही हूँ, बहुत अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। और इतना करने के बाद जब तक सोयाबीन को हमने मैरिनेट किया, इसको साइड किया, तब तक हमारे आलू भी बॉयल हो गए हैं, बिल्कुल रेडी हो गए हैं। अब इनको भी बंद कर दीजिए। अब आलू को भी ऐड कर दीजिए एक बर्तन में और इसमें ऐड करिए कॉर्नफ्लावर। तो अभी मैंने एक चम्मच थोड़ा सा कम कॉर्नफ्लावर ऐड किया है और उसके बाद डेढ़ चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, इसमें डेढ़ चम्मच और सोयाबीन में दो चम्मच, और फिर कश्मीरी लाल मिर्च, नमक, इटालियन सीजनिंग और नींबू का रस। और उसके बाद इन सभी को अपने हाथों से अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और मुझे कॉर्नफ्लावर थोड़ा कम लगा था तो फिर मैंने जो कम कॉर्नफ्लावर ऐड किया था उसको फिर से मैंने इसमें ऐड कर दिया, यानी कि पूरा एक चम्मच कर दिया है। और हाथों में जो मसाला मेरा चिपक गया है उसको मैंने बहुत थोड़े से पानी से अपने हाथों से निकाल दिया है। और इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और जो बर्तन में भी आसपास चिपक गया था उसको भी मैं उंगलियों की मदद से अच्छे से निकाल लीजिए और फिर इसको भी रख दीजिए मैरिनेट के लिए।
जब तक तेल गर्म हो रहा है हम बना लेते हैं शरबत। एक कप चीनी, आधा नींबू का रस और थोड़ा सा सादा पानी और काला नमक डालकर इसको एक साइड रख दीजिए। नींबू और सादा पानी की वजह से चीनी अपने आप ही घुल जाएगी। और अब तेल भी गर्म हो गया है तो इसमें ऐड कर दीजिए सोयाबीन को। और आपको स्पून की मदद से ही सोयाबीन को ऐड करना है, हाथों का इस्तेमाल ना करें। और सोयाबीन जितना भी आपने तेल इस्तेमाल किया उतने सभी में आपको सोयाबीन को ऐड कर देना और एक साइड से इसको बहुत अच्छे से क्रिस्प फ्राई होने देना है। और जब तक ये फ्राई हो रही है, यानी कि इनको थोड़ा सा समय लगता है, तब तक हम पापड़ को कट कर लेते हैं। तो मैंने मूंग का पापड़ लिया, आज मैं पापड़ को डीप फ्राई नहीं करूँगी, सिंपल मैं इसको माइक्रोवेव में एक मिनट के लिए रख कर रोस्ट कर लूँगी। और आप चाहें तो सीधे माइक्रोवेव में जो ट्रे होती है उसमें भी रख सकते हैं, माइक्रोवेव की जो प्लेट होती है उसमें भी रख सकते हैं। मैं माइक्रोवेव से बर्तन ले रखा है और उसी में इसको कट करके मैं माइक्रोवेव में रख दूँगी। तो पहले मैंने फिफ्टी सेकंड के लिए रखा था, लेकिन फिर मुझे फिफ्टी सेकंड के लिए और रखना पड़ा था, इसलिए आप एक मिनट के ही लिए ही रखना, तो वो तुरंत दोनों एक ही बार में अच्छे से सिक जाएंगे पापड़। अब एक घान की सोयाबीन को निकाल कर दूसरे घान की भी ऐड कर दी है। और जब तक ये वाली भी होगी, क्योंकि सोयाबीन को फ्राई होने में थोड़ा समय लगता है, हम बना लेते हैं boilchanachaat। तो उसके लिए चने ले लीजिए उबले हुए और चाट मसाला पाउडर, काला नमक और थोड़ा सा सफ़ेद नमक और प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, हरी धनिया। आप खीरे का इस्तेमाल कर सकते हैं, आप महीन कटे कटे से काट कर सेब या आप चाहें तो अनार का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और फिर नींबू का रस और इन सभी को बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और बाद में मैं गार्निश कर रही हूँ आलू भुजिया से। और जब तक ये boilchanachaat मैंने रेडी की, सोयाबीन भी अच्छे से फ्राई हो गए थे, इन सभी को निकाल लिया है। और अब हमें इसमें कर लेना है आलू को भी फ्राई। तो आलूओं को भी मैंने स्पून की मदद से ही ऐड किया है। इसी तरीके से हमें आलूओं को भी बहुत अच्छे से दोनों साइड से डीप फ्राई कर लेना है।
अब रेडी कर लेते हैं सॉस। तो केचप ले लीजिए और पिज़्ज़ा पास्ता सॉस, दोनों की क्वांटिटी आपको सेम रखना है, कम या ज़्यादा। मैं सॉस थोड़ा कम इसलिए रखती हूँ क्योंकि ज़्यादा सॉस इसमें बच्चे नहीं खाते, आप थोड़ा ज़्यादा कर लीजिएगा। और इसमें ब्लैक पेपर भी ऐड कर दीजिएगा तो बहुत अच्छा टेस्ट आ जाएगा। और मैंने थोड़ा सा पानी डाल के इसका एक लिक्विड घोल बना लिया है। अब आप सेम कढ़ाई का ही तेल को मैंने कम कर लिया है और इसमें ऐड कर देना है जीरा। अब हम आ, उसको फ्राई कर लेंगे। सिक्सटी soya65 और aloo65 जो हम बना रहे हैं उसकी सॉस रेडी कर लेंगे। तो इसके लिए जीरा, प्याज और हरी धनिया और जो हमने सॉस रेडी की है उसको आधा मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। इन सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। आप black pepper, Italian seasoning, red chilli flake कुछ भी इसमें ऐड कर सकते हैं। इवन आप सोया सॉस और या ग्रीन चिली सॉस को भी इसमें ऐड कर सकते हैं। उसके बाद इसमें आलू ऐड कर दीजिए। बहुत अच्छे से
मिक्स कर लीजिए बहुत ही अच्छे से और अभी आँच तेज़ ही रखिएगा क्योंकि ये प्रोसेस तेज़ में करेंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। उसके बाद हरा धनिया से इसको गार्निश कर लीजिए और अपनी मनपसंद कोई भी सॉस इसमें आप कम या ज़्यादा आराम से कर सकते हैं। और फिर ये हो गया। अब फिर से वही सेम कढ़ाई ली है तो इसमें फिर से तेल डाल दीजिए। तो जिससे हमने फ्राई किया था वही तेल इस्तेमाल कर रही हूँ। और फिर जीरा, प्याज, हरी धनिया, वो हरी मिर्च और फिर जो सॉस हमने रेडी की थी वो तो अभी मैंने सॉस में कटोरी में जो लगी थी उसको पानी से धो के भी इसमें ऐड कर दिया। फिर सोयाबीन ऐड कर दीजिए और सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो आप देखिएगा आज की रेसिपी भी एक ही पैन में सारी मोस्टली हमने बना ली है। सिर्फ जो हमने बॉयल की चीज़ें वो अलग में की है, बाकी सारा फ्राई और सॉस रेडी करने का अच्छे से सब हमने एक ही पैन में कर लिया है। और सोयाबीन को बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और हरा धनिया से गार्निश करिए। तो ये soya65 बिल्कुल रेडी हो गया है।
अब एक बार फिर से वही सेम कढ़ाई में ही जीरा, प्याज, टमाटर और उसके बाद घर का बना हुआ अदरक लहसुन का पेस्ट और इन सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से भूंज लीजिए और फिर उसके बाद ऐड कर दीजिए इसमें चावलों को। और अगर आपके चावल आपने थोड़ा कम नमक ऐड किया होगा तो अभी आप नमक ऐड कर सकते हैं। और फिर उसके बाद इन सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और फिर ऐड कर दीजिए सारी सॉसेस। तो मैं इसमें एक पिज़्ज़ा पास्ता सॉस और सोया सॉस ही ऐड कर रही हूँ। आप केचप और green chilli sauce, red chilli sauce भी अगर आप ऐड करना चाहें, तीखा पसंद करते हैं तो इसमें ऐड कर सकते हैं। फिर बहुत अच्छे से सभी चीज़ों को मिक्स कर लीजिए और उसके बाद इसमें ऐड कर दीजिए aloo65 और soya65। तो आज मैं थोड़ा लेट हो गई थी इसलिए मैं अंडों को बॉयल नहीं कर पाई हूँ। आप एग बॉयल करके भी इसमें हाफ कट कर कर इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है टेस्ट। और फिर उसके बाद जब ये बहुत अच्छे सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए, फ्राई हो जाए, हरे धनिया से गार्निश कर दीजिए और red chilli flakes, Italian seasoning और ब्लैक पेपर से इसको गार्निश करके गर्मा गर्म सर्व करिए।
और अब बना लेते हैं Refreshing सा sharbat को बिल्कुल रेडी कर लेते हैं। और पानी के बाद इसमें आइस और अंगूर और मैंने इस्तेमाल किए हैं सेब। आप अनार और या जो काले वाले अंगूर होते हैं वो भी ट्राई कर सकते हो। ये सच में बहुत ज़्यादा Refreshing बना था, जब इसको पिया था तो एकदम रिफ्रेश हो गए थे। आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा एक बार। और चलिए अब कर लेते हैं सारी। और इसी तरीके से sharbat भी निकाल लेते हैं। तीन गिलास मैंने लिए हैं। पहले मैं fruits को इसमें ऐड कर रही हूँ स्पून की मदद से तीनों गिलास में, और उसके बाद मैं sharbat को ऐड कर दूँगी। आप चाहें तो आइस का इस्तेमाल और कर सकते हैं, लेकिन बच्चे मेरे छोटे तो मैं अभी आइस ऐड नहीं कर। तो चलिए अब आप इफ्तार को निकाल लेते हैं। इफ्तार की प्लेट बिल्कुल रेडी कर लेते हैं। तो चने मैंने निकाल लिया और साथ ही दो दो मूंग के पापड़, दो दो मूंग के पापड़ रखने के बाद एक तरफ रख रही हूँ मैं soya65 और दूसरी तरफ रख दूँगी aloo65 और थोड़ा सा धनिया से गार्निश कर दूँगी और फिर रख दूँगी हमारा fried rice। दोनों एक छोटे खाने में भी मैंने रख दिया है और उसके बाद थोड़ी सी बीच में जो स्पेस था उसमें भी मैंने रख दिया है। ये हो गई है बिल्कुल इफ्तार की प्लेट रेडी। तो उम्मीद करती हूँ आप सभी को मेरा Iftar idea पसंद आया होगा और मेरे पिछले सारे इफ्तार वीडियो को इतना ज़्यादा प्यार करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और बहुत जल्दी मिलेंगे इसी तरीके से एक और अच्छे इफ्तार वीडियो में कि किस तरीके से हम फटाफट से बहुत ज़्यादा वैरायटी के साथ इफ्तार रेडी कर सकते हैं। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।